सूर्य ग्रहण 2023 इस साल में एक ही दिन में तीन तरह के सूर्य ग्रहण दिखाई देंगे। हालाँकि ये सूर्य ग्रहण इस साल का पहला सूर्य ग्रहण होगा और इस सूर्य ग्रहण का भारत में सूतक काल मान्य होगा या नहीं, आइए देखते हैं दोस्तों इस सोलर एक्लिप्स 2023 के बारे में काफी जानकारी विस्तार से। और इसके अलावा भी सूर्य ग्रहण के दौरान कुछ ऐसी गलतियां बिल्कुल भी ना करें, वरना आप अपनी जिंदगी में गरीब हो सकते हैं, आपको गरीबी का सामना करना पड़ सकता है। आठ ऐसे काम है जिन्हें अगर कोई भी व्यक्ति ग्रहण काल के दौरान या सूर्य ग्रहण के दिन करता है तो ऐसे व्यक्तियों को गरीबी का सामना करना पड़ता है और इसीलिए आपको ये काम भूल कर भी नहीं करना चाहिए। 20 अप्रैल को लगने वाले ये सूर्य ग्रहण इस बार भारत में बेहद महत्वपूर्ण रहेगा, क्योंकि इस सूर्य ग्रहण के दौरान सूर्य मेष राशि में विराजमान होंगे और गुरु मेष राशि में आकर सूर्य के साथ युति करेंगे और इस दिन वैशाख अमावस्या भी होगी। साथ ही इस दिन एक ही दिन में तीन सूर्य ग्रहण भी दिखेंगे और इसीलिए वैज्ञानिकों ने इसे हाइब्रिड सूर्य ग्रहण का नाम दिया है। आइए देखते हैं कि आखिर हाइब्रिड सूर्य ग्रहण होता क्या है और इसका क्या प्रभाव पड़ेगा। सबसे पहले जानते हैं कि साल के पहले सूर्य ग्रहण की अवधि यानी टाइमिंग क्या रहेगी। तो दोस्तों सूर्य ग्रहण सुबह सात बजकर चार मिनट से शुरू होगा, जो कि दोपहर बारह बजकर उनतीस मिनट पर समाप्त होगा। इस सूर्य ग्रहण की कुल अवधि पाँच घंटे चौबीस मिनट तक रहेगी। और अब समझिए कि आखिर एक ही दिन में तीन तरह के ग्रहण कैसे दिखेंगे। तो दरअसल इन तीन प्रकार के ग्रहणों में शामिल है आंशिक ग्रहण, पूर्ण ग्रहण और कुंडलाकार सूर्य ग्रहण। ये तीनों ही एक ही दिन में दिखाई देंगे और इसीलिए वैज्ञानिकों ने इस ग्रहण को हाइब्रिड सूर्य ग्रहण का नाम दिया है। वैसे आपको बता दूं, ये हाइब्रिड सूर्य ग्रहण 100 साल में एक ही बार लगता है जब धरती का और सूरज का कोण कुछ इस तरह से बनता है। लेकिन आंशिक सूर्य ग्रहण तब होता है जब चंद्रमा सूर्य के किसी छोटे हिस्से के सामने आकर रोशनी को रोकता है, तब आंशिक सूर्य ग्रहण होता है। दूसरा है कुंडलाकार सूर्य ग्रहण, जब चंद्रमा सूर्य के बीचों बीच आकर रोशनी को रोकता है तब चारों तरफ एक चमकदार रोशनी का गोला बनता है, जिसे रिंग ऑफ फायर भी कहते हैं। एक रिंग वलयाकार रिंग बनती है, जैसे कि आप तस्वीर में देख सकते हैं। तो इस तरह के ग्रहण को कुंडलाकार या वलयाकार ग्रहण कहा जाता है। और पूर्ण सूर्य ग्रहण तब होता है जब पृथ्वी, सूर्य तथा चंद्रमा एक ही सीधी रेखा में होते हैं, जिसके कारण पृथ्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा छा जाता है। मतलब दिन में भी सूर्य अस्त की तरह माहौल आपको दिखाई देता है। और ये तीनों ही जब एक साथ होते हैं तब इसे हाइब्रिड सूर्य ग्रहण कहा जाता है। और ये घटना 100 सालों में एक ही बार देखने को मिलती है और इसीलिए इस बार 100 सालों में पहली बार सूर्य ग्रहण पर इस तरह का अद्भुत संयोग बन रहा है। क्या-क्या काम ऐसे हैं जो आपको नहीं करने हैं सूर्य ग्रहण के दौरान? नंबर एक, ध्यान रहे दोस्तों, ग्रहण के दौरान कभी किसी सुनसान जगह पर अकेले ना जाएं। जैसे सुनसान हो गया कोई पुरानी हवेली, पुराना बंगला, ऐसी जगह पर अकेले ना जाएं, क्योंकि माना जाता है दोस्तों कि ग्रहण काल के दौरान नकारात्मक शक्तियां हावी रहती है और ऐसी सुनसान अकेली जगहों पर नकारात्मक शक्तियां ज्यादा होती है और आपको नुकसान पहुंचा सकती है। नंबर दो, भगवान की मूर्ति को स्पर्श ना करें। जैसे ही सूर्य ग्रहण आरंभ होता है, ध्यान दें, सूर्य ग्रहण से पहले सूतक काल लगता है तो सूतक काल के आरंभ होने से लेकर सूर्य ग्रहण के समाप्त होने तक कभी किसी भगवान की, देवी देवता की मूर्ति को स्पर्श ना करें, मंदिरों के अंदर भी ना जाएं। हालांकि दोस्तों, इस बार के सूर्य ग्रहण पर सूतक काल लगेगा या नहीं, इसकी बात हम आगे करेंगे इसी वीडियो में। तीसरा काम देखिए जो आपको नहीं करना है, ग्रहण काल के दौरान कभी किसी नए काम की शुरुआत ना करें। जैसे मान लीजिए आप अपनी किसी दुकान की ओपनिंग कर रहे हैं, किसी नए बिजनेस, काम धंधे, व्यवसाय का शुभारंभ कर रहे हैं, गृह प्रवेश कर रहे हैं और कोई मांगलिक कार्य जैसे सगाई, एंगेजमेंट, मुंडन संस्कार, शादी वगैरह इस तरह के काम कुछ भी ग्रहण के दौरान नहीं किए जाते हैं। इसके अलावा कुछ और छोटी-छोटी बातों का जरूर ध्यान रखें, जैसे कि ग्रहण काल के दौरान नाखून ना काटे, बालों में कंघी ना करें, ये चीजें भी अशुभ मानी जाती है। ग्रहण के दौरान इन चीजों को करने से भी बचें। ग्रहण के समय किसी भी व्यक्ति को, महिला को सोना नहीं चाहिए। इतना ही नहीं, सुई में धागा डालने की भी मनाही होती है। ग्रहण काल के दौरान सिलाई वगैरह ना करें और ग्रहण काल के समय किसी भी यात्रा पर ना जाएं। अगर आप यात्रा पर निकलने वाले थे तो या तो पहले निकल जाइए या ग्रहण समाप्त होने के बाद निकलें, लेकिन ग्रहण के समय किसी नई जगह की यात्रा पर ना निकलें। एक महत्वपूर्ण बात का जरूर ध्यान रखें, ग्रहण काल के दौरान और सूतक काल के समय किसी गरीब या असहाय व्यक्ति का अपमान बिल्कुल भी ना करें। यदि गरीब या असहाय व्यक्ति का अपमान करते हैं तो शनिदेव की बुरी नजर आपकी जिंदगी पर पड़ सकती है। उसके बाद आपकी जिंदगी में क्या हालत हो सकते हैं आप खुद ही अंदाजा लगा सकते हैं। अब किसी पर शनि की कुदृष्टि हो तो उसकी जिंदगी का नाश होने से कोई भी नहीं रोक सकता। इसीलिए कभी किसी गरीब का अपमान ना करें। अगर कोई भिक्षुक ग्रहण काल के दौरान आपके द्वार पर आता है तो जरूर उसे कुछ ना कुछ भीख में दें। इसके अलावा एक और बात का जरूर ध्यान रखें, अगर आप शादीशुदा है, पति पत्नी के रिश्ते में है तो भी ग्रहण काल के दौरान किसी के साथ शारीरिक संबंध ना बनाएं। कुल मिलाकर के स्त्री पुरुष को शारीरिक संबंध बनाने से परहेज करना चाहिए ग्रहण काल के दौरान। ऐसा माना जाता है दोस्तों कि जो हमारे देश में शास्त्रीय धारणा है उनके मुताबिक कहा जाता है कि ऐसा करने पर व्यक्ति को नर्क की यातना झेलनी पड़ती है और ऐसा व्यक्ति अगले जन्म में पशु की योनि में जन्म लेता है जो ग्रहण काल के दौरान संबंध बनाते हैं। इसके अलावा दोस्तों ग्रहण काल के दौरान भोजन भी ना करें, ना ही भोजन पकाना है, ना ही भोजन करना है, सोना भी नहीं है। कुछ और भी काम जो आप भूल कर भी ना करें ग्रहण काल के दौरान, जैसे कि तेल मालिश हो गई, शराब ना पिए, नॉनवेज चिकन वगैरह ये कुछ चीजें ना खाएं। ग्रहण काल के दौरान घर में झाड़ू पोछा भी नहीं लगाना चाहिए। गर्भवती महिलाओं को तो बिल्कुल भी बाहर नहीं निकलना है, क्योंकि ग्रहण की जो किरणें होती हैं वो भी गर्भ में पल रहे शिशु को काफी नुकसान पहुंचाती है। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें। कमेंट्स में जरूर लिख दें जय सूर्यदेव। जल्द मुलाकात होगी अगले वीडियो में। धन्यवाद।